नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 5 मार्च 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है मंगलवार का है। शोभन नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, शिशिर ऋतु है, माघ महीने के कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि है, नक्षत्र मूल है, योग सिद्धि है। दिन का जो करण है वो गर है और जो रात का करण है वह वनी है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर अड़तीस मिनट से लेकर दो बजकर छह मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर चौदह मिनट से लेकर एक बजकर दो मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर पैंतीस मिनट से लेकर पाँच बजकर तीन मिनट तक और यमगंड काल सुबह नौ बजकर इकतालीस मिनट से लेकर ग्यारह बजकर दस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा संपूर्ण दिन धनु राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा गुरु के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार रवि शनि के साथ लाभ योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित रवि शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। आज के दिन आपकी एनर्जी कॉन्फिडेंस काफी अच्छा देखा जाएगा। जो काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार भाग्य का पूरा का पूरा साथ आपको मिलता हुआ नजर आएगा। आज के दिन घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है। पैसे के मामले में कुछ अच्छी बातें भी हो सकती है। तो दिन आपके लिए भाग्यशाली साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित रवि शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक है। स्वास्थ्य की समस्याएं आज के दिन ज्यादा आ सकती है। आज के दिन कुछ अनपेक्षित लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफी अच्छी बन रही है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम भी आज के दिन हो सकते हैं, लेकिन दिन, दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित रवि शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आज के दिन आपको आ सकते हैं। महत्वपूर्ण काम भी होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित रवि शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य की समस्याएं आज के दिन ज्यादा आ सकती है। उसी प्रकार इजी मनी मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण काम आज होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है, लेकिन स्वास्थ्य की समस्या ज़्यादा सामने आ सकती है। आज आपका जो दिन है वो मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित रवि शनि के साथ चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज का जो दिन है भाग्य का पूरा का पूरा साथ मिलता हुआ नजर आएगा। आज आपकी एनर्जी लेवल काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। थोड़ा घूमना फिरना हो सकता है अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है या फिर नई नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो दिन बहुत ही अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वो आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी इंटरेक्शन काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित रवि शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आप बहुत ज़्यादा बिजी रहोगे, महत्वपूर्ण काम भी करोगे, ट्रैवलिंग काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। कमिटमेंट प्रॉमिसेस के लिए आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा साबित होगा। अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। खास करके अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। पैसे से रिलेटेड कुछ अच्छे लाभ आज आपके आपको मिल सकते हैं, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित रवि शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। कुछ अच्छे अपॉर्चुनिटी वगैरह भी आपको मिल सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। महत्वपूर्ण काम कमिटेड प्रॉमिस जो बातें हैं वो आज के दिन आप हाथ में ले सकते हैं। भाग्य का पूरा का पूरा साथ मिलता हुआ नजर आएगा। उसी प्रकार जो भी काम आपके नहीं हो रहे जिसमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आ रही है आ रही है ऐसे काम आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो। वो पूरे होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। स्ट्रेसफुल डे आज आपका हो सकता है। छोटी मोटी बातों को लेकर दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है। जो काम है वो पेंडिंग होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी इंटरेक्शन काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। दिन आपके लिए सामान्य साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के कुंभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और आप ही के राशि में स्थित रवि शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है, कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आज का जो दिन है आपके जो मित्र परिवार है उनसे सलाह भी काफ़ी अच्छी मिल सकती है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित रवि शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ बेटर हैपनिंग आज के दिन होने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आज के दिन घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
तो दोस्तों, ये था दिनांक 5 मार्च 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।